रेट्बी नोर्ट 7 प्रो के जो सेगंड फिलेश सेल है ना वो कलको है और अगर आप लोग इस फिलेश सेल में इस फोन को बाई करने चूपना नहीं चाहते हो तो इस वीड़ों को आप लोग सुरू से लिगे लास तक देखते रहिए साथ इस वीड़ों मैं आप लोग के बह सब्सक्राइब कर रहा हूं बट आई होप आप लोग इस बात को भी समझते होंगे कि मैं एकदम से हर एक बंदे का रेपला तो यहां पर नहीं कर पाऊंगा इसलिए मैं धीरे-देरे सभी कमेंड कर रहा हूं बट यार परसनली मैंने आप सभी लोग के कमेंड यहां पर बी स्मार्च को भी जो कैस्वान डिलिवरी है ना वह अबलेबल नहीं होगी दूसरी बात जो आप मैंसे बहुत सारे लोगों ने पूछी थी और जिसके बार में बहुत सारे लोग उस्सा भी थे कि छेजी वाला वेरेंट है वह कहा गया यार स्वाम उसको लेगे क्यों नह नहीं आएगा तो यार मैंने परस्वामी वाले से बात कि है और उन्हों मुझे शाब शाब कहा है कि इस वालेट भी नहीं आएगा यह फिर नहीं आएगा तो कब आएगा जो कि मेरे साब से ना बहुत ही बेकार चीजे Xiaomi को अपने customer के साथ में इस तरह का scene यहाँ पर नहीं करना चाहिए वैसे तो जो Redmi Note 7 Pro की flat sale है वो यहाँ पर कुछी second के दने में खतम हो जाती है बल्कि 12 बज़े से कुछ second पहले ही यहाँ पर start हो जाती है लेकिन जैसे के आप में से भी बहुसा लोगों को पता होगा और मैंने भी आपको पिछलों में बताया था कि 12 बज़ के 5 मिनाड़, 10 मिनाड़, 12 बज़ के 20 मिनाड़, 12.5 बज़े एक बज़े यह फोन जो हर बार यानि कि 12 बार यह फोन जो है जरूर आएगा ऐसा यहां पर पिछली फिलेशेल में भी हुआ था अभी हम लेकि आप बात करते हैं पैमेंड ओप्सन को लेकि क्योंकि यहां पर हमको COD का ओप्सन नहीं मिलता है तो पैमेंड करने के जो सबसे फास्ट तरीका है यहां पर कौण सा है तो देखो मेंड भाइलों को फिलेशा ऑप्सन मिलता है उसके अपको दस हजार का एक voucher और दो दो हजार के दो voucher आप आप डाल सकते हो 14,000 रुपे आपके हाँ टोटल अमांट हो जाएगा तो आपको वहाँ पर डारेट किलिक करके आप जो है अपनी पुरसेस है पैमेंट वाली उसको यहाँ पर निप्टा सकते हो और वहाँ पर आपको OTP वगर यहाँ पर सोपिंग ही कर पाओगे वो gift card कभी भी वापिस आपके bank account में नहीं आएंगे तो इस बात को आप यहाँ पर स्योर कर लिजिए कि आपको phone buy करना ही करना है gift card में आपने पैसे फ़साने है यह फिर नहीं तो ही उसके बाद आप यहाँ पर gift card को purchase कीजिए और यहाँ आपको SIM है जिसमें OTP आएगा वो भी आपके इसी mobile में लगा है तो आप लोगों ने एक चीज़ को confirm कर लेना है कि फिल्प कार्ड की app है जो उसकी जो permission होती है वहाँ पर जाकर आपने message की permission उसको allow कर देना है इससे यहाँ पर benefit क्या होगा कि अगर आपकी इसी phone में OTP message आता ह है तो आपको message को खोल के नहीं देखना पड़ेगा कि वह OTP message यहाँ पर क्या है और manually आपको नहें डालना पड़ेगा फिल्प कार्ड ऑटमेटिक ही उस message को आपको OTP है ना वह आपके फिल्प कार्ड की app में यहाँ पर फिल हो जाएगा और आपके यहाँ दो-तिन सेकंड ब देना वह डालना है तो यही चीज भी यहाँ पर काफी फास्ट है अगर आप फोन पर जा सकते हो तो आपको रिकमेंड करूंगा कि आप फोन पर की तरफ जाईए उसके बाद मैं आप से कोंगा कि टेविट कार्ड के तरफ जाईए और आगर आप पैसा फशाना चाहते हो त यह वडियो अगर आप को काम क्लिकती है तो इस वडियो को लाइक करना मत बुलना अपने फ्रेंड के साथ में शेयर करना मत बुलना साथ यकर आप लोग उन्हें अब दाए चेलों सस्क्राब नहीं करा है तो फोड़ा हम सब्सक्राइब कर लिजिए और दबास जिए बैल अगली वुडियमे तत्तकेले ओवरेनाउंट